CBI से जनरल कंसेंट वापस लेने के बाद Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री Chandrababu Naidu ने CBI को आईना दिखा दिया है। अब CBI परेशान है कि उसने जो राज्य सरकार को जानकारी दी थी, उसने राज्य सरकार ने उस जानकारी को अपने एंटी करप्शन ब्यूरो को लीक कर दिया और उसने कार्रवाई कर दी, CBI हाथ मलती रह गई। क्या है पूरा मामला मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल InKhabar के लिए। दरअसल याद कीजिए, जब CBI में जंग छिड़ी थी, डायरेक्टर आलोक वर्मा और स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना शुरुआत हुई थी। 23 अक्टूबर की रात को आनन फानन में कार्रवाई की गई थी और दोनों जने को छुट लंबी छुट्टी पर भेज दिया गया था। उसके बाद 11 अफसरों को हटा दिया गया और अब जो है वहाँ की स्थिति ये है CBI की कि पूरा मामला सीवीसी और सुप्रीम कोर्ट चला गया है। इसी दौरान एक महत्वपूर्ण डेवलपमेंट ये हुआ कि इस झगड़े के बहाने और एनडीए से हाल ही में अलग हुए Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री Chandrababu Naidu ने जो है, जो जनरल कंसेंट होता है कि CBI उनके स्टेट में किसी भी स्टेट में जा कर के कोई कार्रवाई कर सकती है, उसके लिए किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं होती है, उस कंसेंट को वापस ले लिया था। ये घटना है 16 नवंबर की। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि पहला वाकया आया है उसी दौरान का, जिसमें कि CBI और राज्य सरकार के बीच में खुली एक तरह से जंग शुरू हो गई है। दरअसल हुआ क्या कि एक इसी दौरान जीएसटी सुपरिटेंडेंट है रमनेश्वर, उनका फ़ोन जाता है वहाँ के एक व्यापारी के पास कि के लोकेश के पास कि ऐसे ऐसे आपके मामला कोई मामला है और इस मामले में आप आ करके कांटेक्ट कीजिए। वो कांटेक्ट करने के लिए जाते हैं 19 नवंबर को, तो वहाँ पे उनको एक नोटिस थमाया जाता है और नोटिस थमाने के बाद आरोप ये है कि उनसे पैसे की डिमांड की जाती है, फॉर्मेलिटी अमाउंट के नाम पे 1 लाख रुपए पे की मांग की जाती है। खैर, इसके बाद जो है आपस में उन लोगों की बातचीत होती है और बातचीत में 30,000 में सौदा पड़ जाता है। तो जो जीएसटी सुपरिटेंडेंट थे रमनेश्वर, उनकी कंप्लेंट जो है CBI को कर दी जाती है उसके एंटी करप्शन ब्रांच में। जैसा कि जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट का मसला होता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट की कोई भी कंप्लेंट आती है तो और उसकी शिकायत जो है CBI को सीधे की जाती है तो CBI उसको कॉग्निजेंस ले सकती है और CBI ने कॉग्निजेंस ले लिया। उसने ये जानकारी चूंकि जनरल कंसेंट से Andhra Pradesh सरकार ने वापस ले लिया था, इसलिए ये जानकारी उससे शेयर किया कि हम ऐसे ऐसे कार्रवाई के लिए आना चाहते हैं, आप अपना कंसेंट दीजिए। Andhra Pradesh ने उनको CBI को आने के लिए कंसेंट तो नहीं दिया, अलबत्ता अपने एंटी करप्शन ब्यूरो को ये जानकारी बता दी और उस जानकारी के आधार पे वहाँ के एसीबी ने कार्रवाई करके रिश्वत देते हुए उस अधिकारी को गिरफ्तार कर लिया। अब इसके बाद दोनों तरफ से बयानबाजी शुरू हो गई है। एसीबी का कहना है कि उसे ऐसी ऐसी शिकायत मिली और उसने कार्रवाई कर दी, जबकि सीबीआई ने फॉर्मली बयान जारी करके ये कहा है कि उसने उसकी जो उसने जो जानकारी दी थी उस जानकारी को राज्य सरकार ने जो है एसीबी को दे दी और उसके आधार पर एसीबी ने कार्रवाई की। तो समझिए, ये तो एक सुपरिटेंडेंट के खिलाफ कार्रवाई का मामला था, तो अभी सिर्फ इतनी बयानबाजी हो रही है। और यही यदि कोई बड़ा मामला हो कि Andhra Pradesh में सीबीआई को कोई एक्शन करना हो किसी बड़े लीडर के खिलाफ, किसी बड़े ब्यूरोक्रेट्स के खिलाफ, और उस स्थिति में सीबीआई कंसेंट मांगती है राज्य सरकार से, तो फिर क्या होगा? कंसेंट मिलेगा नहीं और कार्रवाई हो नहीं सकती, या जो है सूचना लीक हो जाएगी, तो फिर फिर न तो कोई भ्रष्टाचार में पकड़ा जाएगा और न सीबीआई समुचित रूप से जांच कर पाएगी। तो जो Chandrababu Naidu यानी कि Andhra Pradesh और सीबीआई में एक तरह से तनातनी शुरू हुई थी और उन्होंने जनरल कंसेंट वापस लिया था, उसके बाद की ये पहली घटना है। अब आगे देखने वाली बात होगी कि आगे क्या होता है, क्योंकि उनके बाद पश्चिम बंगाल सरकार ने भी ये जनरल कंसेंट वापस ले लिए थे, सीबीआई की एंट्री एक तरह से रोक दी थी। कहने का मतलब ये कि इन राज्यों में जाने से पहले सीबीआई को परमिशन लेना पड़ेगा, सूचना देनी होगी, और सूचना देंगे तो सूचना लीक हो जाएगी। तो ये है हाल। ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar और उसे सब्सक्राइब कीजिए।